नमस्का, मैं होसासी आयो जरकन की टॉप 25 पर मोख खबर जानते हैं देशवर में करोना के मामलों को देखते हुए बोर्ड नया फैसला लिया परिक्षा की तारिखों का विश्तिरी सेड्यूल सीबीएसी की वेबसाइट cbsc.nic.in पर जल्द ही जारी किया जाएगा बोर्ड परिक्षा है खुल दो घंटे की होगी cbsc की वेबसाइट cbsc की ओर से ही परिक्षाओं के लिए केंद्र अवंटिट किया जाएगा छात्रों को ओन ही परिक्षा केंद्र पर ही परिक्षा देनी होगी टर्म टू की परिक्षा के प्रश्क पत्र का सोरूप cbsc द्वारा जारी सेमपर पेपर के अधार पर होगा जार्खन में एलो अलट जारी पच्मी रायस्थान में बन रहे साइक्लेनिक सर्कुलेशन का असर बुद्वार की साम से जार्खन में भी देखने को मिलने लगा है राजे में मौसम का मिजाज बदल रहा है मौसम केंद्र रांची ने दस फरवरी को राज्जे के उतर पूर्वी भाग देवगर धनबाद दूमका गिरिडी गोटा जामतरा पाकूर तथा साहिब गंज के अलावा मध्यम भाग रांची बोकारो गुमला हजारी बाख खूटी वर रामगर तता दक्षिनी भाग पूर्वी और पच्मी सिमोवसरा एकला खर्शावा और सिम्डेगा में हलके से मध्दच की बारिश की समना जताई इसके बाद एक गारफ फरवारी से मौसम मुख्यता सुस्क रहेगा बी आरपी सी आरपी को इसकूल भ्रहमन के लिए हर मा एक हजार और टैप देगी सरकार समगर सिक्षा अभियान के तहत कारवरात प्रखंड साधन सेवियों तथा संकूलन साधन सेवियों की मुख्य जिमिदारी सिक्षकों की छमता बढ़ाना है ताकि वे बच्चों को गुनवाता पुन सिक्षा दे सके अब बियार्पी वे सिक्षकों के साथ मिलकर कक्षा तता बिसेवार उन टोपिक को पाठ जोजना त्यार करेंगे जो पिछली कक्षाओं में बच्चे नहीं पढ़ सके केंद्रीय सिक्षा मंत्रालाई के लर्निंग रिकवरी प्लान में उन्हें जिमिदारी दी गई है इसके तहद जार्खन के सभी प्रकंड संसाजन केंद्रों को टैप दिये जाएंगे ताकि बियार्पी सिक्षकों के लिए ओनलैन डिजिटल समागरी त्यार कर उपलब्द क जार्खन सिक्षा विभाग मत्यान भोजन को ले कर सकते सचीव राये सर्मा ने स्कूलों को चालूवीतिय वर्स में दी गई अनुदान की रासिस सत्परजित खर्च करने के निदेश दिये उन्होंने मंगलवार को सभी जीला सिक्षा पता दिकारी तथा जीला सिक्षा बैठक में कहा कि इनमें को ताही वरत्ते जाने तथा रासिस सरेंडर होने पर जिम्यदार लोगों के विरूत सक्त करवाई की जाएगी सचीव ने स्कूलों के खुलने के बाद बच्चों को उपस देती तथा मद्यान भोजन की जनकारी की बैठक ली इसमें यह बात सामने आई की अभी उपस देती काफी कम है उन्होंने 17 जीलों के सभी स्कूलों में कक्षा 1-8 के बच्चों को अनिवारे रुप से मद्यान भोजन उफलब तिराने के निर्देश दिये भासा भीवाद को लेकर आदिवासी सेना ने फुका सरकार की पुतला जार्खन में बाहरी भासा को लेकर उठे भीवाद को लेकर गुरुवार को आदिवासी सेना ने राई सरकार का पुतला फुका आयोजन परमबीर अलवट एका चोक में किया गया इस दरन चार सुत्री म सरकार से की गाई इसमें जार्खन में भासा अतिकरमन को बंद करने भोजपूरी मैथली मघी अंगी का भासा को शेत्रिय भासा के सुची से बाहर करने अस्थानिय निती 1922 खतियान आधारित लागू करने नियुजन निती अविलम परिभासित करने वह जार्खन में अस्थान लोगों को अधार पंजीकरन सेवा सुगमता से उपलब्ध हो सकेगी सभी पंचायत वाड और सहरी चेत्र में अधार नमांकन अधार सुधार जैसी सभी महत्पुन सेवा प्रग्या केंद्र के माध्यम से परदान की जाएगी इसके लिए सुचना प्रद्योगी की विभाग जार्खन सरकार और भारत सरकार द्वारा प्रायोजीत संस्था C.S.C.E. गवर्मेंस सर्विसेज इंडिया लिमिटेड के बीच बुद्वार को एमयू किया गया है ट्रेफिक नियमों का उलंखन करने वालों के खिलाप परशासन सक्त जार्खन की राज़ानी राची में ट्रेफिक नियमों का उलंखन करने वालों खिलाप ट्रेफिक पुलिस और जीला परशासन सक्त रवया अपनाया है नियम तोडने वालों के लिए डृइबिन लाइसेंस को भारी संख्या में सस्पेंड किया गया बीते साल 2021 में जन्वरी से दि समबर तक 841 लोगों के लाइसेंस सस्पेंड किये गया अवस्तन हर महिने 678 लाइसेंस सस्पेंड हुए ज्याजता रहा है कि दो महीने माई जून में लॉकडाउन के दौरान महाज 82 लोगों के डियल सस्पेंट हुए है मतलब 10 महा में ही 8,069 लोगों के डियल सस्पेंट किये गाए लातेहार के मंगर डाहा जंगल में पूलिस नकसली मुड़े दोनों तरफ से 279 लोगों गोलिया चलाई गई इस दोरान पूलिस को भारी परता देख नकसली भागने में सफल रहे वही पूलिस ने नकसलीयों के कई समान भी ब्रामत किये हैं पूलिस को सुचना मिली थी कि मंगर डाहा जंगल में नकसली आ रहे हैं इसी सुचना के अधार पर पूलिस ने सच अपरेशन तेज किया राजयपाल रमेस बैस पहुँचे राजरप्पा जार्खन के राजयपाल रमेस बैस सब परिवार बुद्धवार दो पहर में रामगण के रजरप्पा मंदिर पहुँचे इस दोरान उन्होने माची निमस्तिके देवी की बिधुवत पूजा अर्चना की साथ ही नारियल बली देकर रक्षा सूत्र बंधवाया पूजा अर्चना के बाद पत्रकारों से बात करते हुए राजयपाल सिरी बैस ने कहा कि मात्ता से जार्खन के विकास वक्षाली की कामना की है राजेपाल स्रीबाइस ने कहा कि जार्खन आये 6 मा हो गए लेकिन गुप्त नवरात्र के आकरी दिन महाचिन मज्दके के दरबार में आने का सोभागे प्राप्थ हुआ जार्खन में 318 नाय केस मिले हैं जबकि 366 मरी स्वास्थ भी हुए हैं जार्खन में कुलेक्टिव केस की संख्या 2230 है भारत में 55,286 नाय केस मिले हैं जबकि 1,166,425 मरी स्वास्थ हुए हैं भारत में कुलेक्टिव केस की संख्या 7,586,47 है कोडार्मा में बिना डॉक्टर चल रहे अल्ट्रासाउंड सील कोडार्मा में नियम कानुन को ताक पर रहकर अल्ट्रासाउंड सेंटर संचालित करने एवाम अवय तरीके से दवायों के कारोबार की सुचना पर जीला परसासन की टीम ने बुद्धवार को सहर के विभीन इलाकों में छापे मारी अभियान चलाया इस दरण बिना डॉक्टर के संचालीत मिले अल्टरसाउंड सेंटर पर करवाई की गई परसासनिक टीम ने डॉक्टर गली में संचालीत पाउंशरी अल्टरसाउंड वा राजगढ़िया रोड में संचालीत एडवांस अल्टरसाउंड को सील कर दिया है वही माईका गली में एक मकान में बिना लाइसेंस के भारी मात्रा में दवायों का एस्टोक प्रामत हुआ इसमें कई दवाया एक्सपायरी वो परतिवन्दित थी ऐसे में उक्त गोदाम को भी सील कर दिया गया डीजीपी नीराज सिन्हा की बड़ी मुस्किले सुप्रीम कोट में जार्खन सरकार और पूलिस महानी देशक डीजीपी नीराज सिन्हा के खिलाप लंबित अमाना याजका को ततकाल सुनवाई के लिए दाखिली याजका पर सुनवाई हुई सुनवाई के दोराण चीफ जस्टीस एन्वी रमन जस्टीस ए एस बोपन्ना और जस्टीस हेमा कोहली की तीन सदस्ये पीठ ने कहा कि वह इस मामले को ज़्यादा सुचिवत करने पर विचार करेगा प्रार्थिक याजका में आरोप लगाया गया है कि नीरा सिना 31 चनवारी को सिवा निवरित होने के बाद भी काम कर रहे हैं जारखन में हट सकते हैं प्रोनती पर रोक गुरुवार को आवेजित राज कैबिनेट की बैठक कई मायनों में महत्पुन होने जा रही है और अभी तक की त्यारियों के नुसार इस बैठक में प्रोनती पर लगी रोक हटाने को लेकर कार्मिक विभागे प्रस्ताव पर चार्चा संभव है प्रोनती पर लगी रोक हटनी तो हाई ही इसे एक समय सीमा के अंदर हटाने की त्यारियों में सरकार लगी है केबिनेट की बैटक में सनुवीदा कर्मियों को महाँगाई भत्ता बढ़ाने को लेकर भी निन्म लिया जा सकता है अचहरों के तहट सनुवीदा परकारणत कर्मियों को अब महाँगाई भत्ता 85परत्युत तक बढ़ाने की बात काई गई है JSAC और सरकार से हाई कोट ने पुछा उम्र का कॉट ओफ डेट ने धारन का क्या है अधार जारकन हाई कोट के जर्षिस टाजेस संकर के अधालत में असनातक अस्तरिय सर्यूत परवेस परतियुक्त परिचा में उम्र के कॉट ओफ डेट में बदलाव के खिलाब दाकिले आज क्या पर सुनवाई हुई सुनवाई के बाद अधालत ने राई सरकार और JSAC से जवाब मांगा अधालत ने पुछा है कि इस नियुक्ति के लिए जारी बिग्यापन में उम्र का कॉट ओफ डेट किस अधारपन इधानात किया गया है पुर्व में इसी नियुक्ति में जब प्रार्ति आवेदन के लिए आहर्ता पूरी करता था तो उस बिग्यापन को रवत करते वे उम्र के कट ओफ डेट में क्यों बदलाव किया गया इस मामले में अगली सुनवाई एक गारा फरवरिक होगी इस सम्माद में मनोज कुमार की ओर से हाई कोट में आज का दाखिल की गई है स्वास्थ मंत्री उत्राखंड चुनाव परचार के लिए रवाना स्वास्थ मंत्री बन्ना गुपता को उत्राखंड चुनाव परचार की जिमिदारी दी गई है केंद्रिय नितित्व के निर्देश पर वे बुद्ध्वार को उत्राखंड के लिए रवाना हुए दो दिवस्य दिली दोरे के बाद केंद्रिय नितित्व के निर्देश पर स्वास्थ मंत्री बना गुपता उत्राखंड चलेगा भासा तथा अस्थाने निती को लेकर साथ मार्च को घेराव करेगी आईसू देव सरन भगत ने बताया कि बैठक में राजी की बर्तमानी स्थिती के साथ सदस्यता अभियान एवम जन संग्रा धन संग्रा अभियान को लेकर विस्तित चर्चा की जाएगी। मंत्री मंदल विभाग ने बुध्वार को इसकी जारी कर दिया है। वर्षों सित्यनाथ 768 पूलिस जवानों के तबादला कर दिया गया है। प्रधान मंत्री कोशल विकास से जारखन में रोजगार इन परियोजनावों से देश बर के 2.21,62,723 अभियार्थी जुड़े हाँ जार्खन में मन्रेगा घोटाले में DC ओफिस तक पहुंचता था कमिशन ED ने खुटी में 18.000 रूपय के मन्रेगा घोटाले में जार्खन उचनेयले में सपत पत्र दायर कर दिया है ED जार्खन के सहायक निदेशक मन्तोष कुमार ने उग्द सपत पत्र दाखिल किया सपत पत्र के अनुशार खोटी में करनी अभियानता के पद पर तैनात राम बिनोद परसाद सिंग ने उपायुक्त कर्याले का सहयोग लेकर खुब भरस्ट अचार किया इसके लिए उसने उपायुक्त कर्याले को कमिशन भी दिया है जार्खन के कई सांसोदों ने राष्ट पति से की मुलकात भोगता वह पुरान जाती को अनुशुचित जन जाती में सामिल करने सम्मधित सन्विधान संसोदन बिल राज सभा में पेस होने के बाद जार्खन में राइनिती खल चलते जो गई भोगता के बाद अब यहां कुडमी महत्तो समुदाय को आदिवासी का दर्जा देने की मांगते जो गई है भाजपा और आईसु ने इस मुद्य को लपकते हुए मंगलवार को राष्टपती भवन की रापकड़ी नितावन राष्टपती रामनात कोविन से मिलकर यह मांग उठाई की जार्कन के साथ-साथ बंगाल और उडिसा के कुडमी समुदाय के लोग को आदिवासी का दर्जा दिया जाए धन्यवाद